नमस्कार, welcome to SJtuto। मैं हूं आपका टीचर शुभंकर। आज के इस tutorial में हम सीखेंगे कैसे portfolio रेडी render करते हैं marmoset toolbag में। इससे पहले पार्ट में हम लोग जो कंप्लीट करके आए हैं वो है मैक्स में कैसे मॉडल बनाएंगे low poly and high poly, उसको एक्सपोर्ट करेंगे सब्सटेंस पेंटर के लिए एंड टेक्सचर करके देन हम लोग यूज़ करेंगे marmoset toolbag को portfolio रेडी render करने के लिए। अगर पहले का मेरा ट्यूटोरियल्स को आप फॉलो नहीं किए फिर भी आप ये tutorial फॉलो कर सकते हैं आपका कोई भी प्रोजेक्ट में। तो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग फाइल में जाएंगे, मॉडल को इंपोर्ट करेंगे, लो पॉली मॉडल को। उसके बाद इसका जो डिफ़ॉल्ट टेक्सचर है आप डिलीट कर सकते हैं क्योंकि हम लोग को पहले से ही एक्स शेडेड बोल के एक शेडर दिया हुआ है। उसके बाद सब्सटेंस पेंटर से एक्सपोर्ट किए थे वो यहाँ पे यूज़ करेंगे। पहले जो नॉर्मल मैप है सरफेस में डालेंगे, लेकिन सब्सटेंस पेंटर का जो नॉर्मल मैप है मार्मोसेट में यहाँ पे फ्लिप वाई करना पड़ता है, नहीं तो एक ऑड शेड आता है, तो इसके ये चेक कर लीजिएगा। राफनेस मैप जो है वो ग्लॉसीनेस में आएगा, उसको हम लोगों को इन्वर्ट करना पड़ेगा। कलर मैप आएगा हम लोगों का एल्बिडो में। Then metalness, reflectivity specular default रहता है, यहाँ से हम लोग करेंगे मेटलनेस। देन ऑक्लूशन को हम लोग को ऑन करना पड़ेगा, यहाँ पे जाके ऑक्लूशन। तो ये सब जगह में हम लोगों को मैप्स को डालना है। अब मैप्स डालने के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे ऐसे करके जा सकते हैं, नहीं तो फोल्डर ओपन करके जहाँ पे आप एक्सपोर्ट किए हैं वहाँ से भी ड्रैग कर सकते हैं। तो मैं ड्रैग कर रहा हूँ, ईजी होगा बोल के। मैं पहले ये जो नॉर्मल का यहाँ पे दो पार्ट आता है, मैं यूज़ करूँगा ये डायरेक्ट टेक्स वाला, इसको सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे डाल दूँगा, फ्लिप किया हुआ है। उसके बाद हम जाएंगे बेस कलर में, क्लिक एंड ड्रैग करेंगे एल्बिडो में। ग्लॉस मैप जो राफनेस मैप है उसको ड्रैग करेंगे ग्लॉसनेस में, एंड मेटालिक जो है उसको ड्रैग करेंगे हम लोग रिफ्लेक्टिविटी में, और ऑक्लूशन मैप को हम लोग डालेंगे यहाँ पे ऑक्लूशन में। तो मैप हम लोग का कंप्लीट हो गया, इसको मिनिमाइज करते हैं। देन हम लोग को फर्स्ट जाना पड़ेगा स्काई में। मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कुछ प्रीसेट है वही यूज़ कर रहा हूँ, प्रीसेट में जा रहा हूँ मैं। मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे ये, ओके। आप एक्स लो को सिलेक्ट करके आप थोड़ा रोटेशन भी कर सकते हैं, मैं रोटेट कर रहा हूँ थोड़ा सा ऐसे। शिफ्ट पकड़ के राइट क्लिक करके आप स्काई को घुमा सकते हैं ऐसे। देन मैं स्काई में जाऊंगा, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा लाइट्स डालूंगा। उससे पहले आप चाहे तो बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए एम्बिएंट स्काई किया हुआ है, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ कलर, कलर को थोड़ा मैं डार्क करके रखूँगा, ओके। उसके बाद मैं स्काई में दूसरा लाइट यूज़ करूँगा, कहीं पे भी क्लिक कीजिए लाइट आएगा।
इस जगह में मैं इसका ब्राइटनेस थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, लाइट वन सिलेक्ट करूँगा, ज़्यादा नहीं। और डिफ़ॉल्ट जो स्काई है इसका भी थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ाएंगे और एक लाइट यूज़ करेंगे ऊपर की तरफ जो आए ये ऐसे। इसका सेकंड वाला सिलेक्ट करेंगे लाइट को, इसका जो कास्ट शैडो है इसको बंद करेंगे, स्काई वन का ओनली कास्ट शैडो रहेगा। इसका ब्राइटनेस थोड़ा सा और बढ़ाएंगे और इसका भी। आप शिफ्ट पकड़ के आप लाइट घुमा के देख सकते हैं कहाँ पे कैसे आपको यूज़ करना है। आप चाहे तो दूसरा लाइट भी यूज़ कर सकते हैं। कास्ट शैडो ऑफ करेंगे। ओके, लाइटिंग कंप्लीट होने के बाद हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जाएंगे मेन कैमरा में। कैमरा में यहाँ पे कुछ पोस्ट इफेक्ट है, मैं यहाँ पे जा रहा हूँ कार्ब में। यहाँ पे थोड़ा सा मैं कॉन्ट्रास्ट को एडजस्ट करूँगा, ये डाउन करूँगा और यहाँ से थोड़ा सा ऊपर करूँगा। देन बाकी जो चीज़ है उसको भी थोड़ा यूज़ करूँगा, जैसे विंटेज है, मैं विंटेज को थोड़ा सा बढ़ाऊँगा। यहाँ पे ब्लूम को थोड़ा सा एडजस्ट करूँगा ग्लोइंग इफेक्ट के लिए। शार्पन को थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा मत दीजिए, हल्का सा पॉइंट फोर समथिंग। उसके बाद यहाँ पे फ्लेयर है, फ्लेयर को भी थोड़ा सा मैं ये कंप्लीट होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, रेंडर में जाएंगे। रेंडर में जाके यहाँ पे कुछ जैसे एनेबल जी आई को ऑन करना है, उसके बाद लोकल रिफ्लेक्शन को ऑन करना है, इंटरनल रिफ्लेक्शन को ऑन करना है और एम्बिएंट ऑक्लूजन को ऑन करना है। आप चाहे तो यूज़ शैडो में यहाँ पे यूज़ कैसेडिस कर सकते हैं, ये ऑफ करने से भी चलेगा। तो ये हो जाने के बाद हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसको रेंडर करना है। जब भी आप जी आई ऑन करेंगे तो व्यू पोर्ट बहुत स्लो हो जाता है, तो वो ध्यान रखिए, पहले सेटिंग्स करने के बाद ही जी आई को ऑन कर लीजिए। आपको अगर लाइट सेटिंग्स चेंज करना है बाद में फिर वापस जाके आप लाइट को ठीक कर सकते हैं। और जो लाइट में आपका कास्ट शैडो है उस लाइट का जो विड्थ है उसको थोड़ा बढ़ा दीजिए, तो शैडो जो आएगा वो थोड़ा सॉफ्ट आएगा। रेंडर करने के लिए आप यहाँ पे जा सकते हैं, कैप्चर सेटिंग्स कर लीजिए पहले, आपको जो साइज चाहिए वो यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हैं। मेन कैमरा में जाके आप सेव फ्रेम ऑन कर लीजिए, तो यहाँ पे आपको दिखाएगा। उसके बाद आप ऑब्जेक्ट को पोजीशन कर लीजिए। पोजीशन करके आप लाइट को घुमा के एडजस्ट कर लीजिए। देन यहाँ पे आप साइज कर लीजिए। यहाँ पे विड्थ का कुछ डिफ़ॉल्ट दिया होता है, मैं यहाँ से nineteen twenty ten eighty use कर रहा हूँ। यहाँ से आप चूज़ कर लीजिए। मैं ट्वेंटी फाइव एक्स कर रहा हूँ और इसका जो ये है मैं जेपेग कर रहा हूँ। ये वीडियो के लिए है, वीडियो को मिनिमाइज़ कर दीजिए, ज़रूरत नहीं है। देन कैप्चर में जाके आप इमेज करेंगे तो रेंडर होना स्टार्ट करेगा। इमेज ओपन करेंगे तो इमेज रेंडर होके ओपन होगा। उसके बाद आप ArtStation में यहाँ से डिफ़ॉल्ट पोस्ट कर सकते हैं। आपको कहाँ पे सेव करना है वो अगर चूज़ करना है तो एडिट में जाइए, प्रेफरेंसेस, यहाँ पे आउटपुट में आपको जाके एक्स टू एक्सपोर्ट के अंदर मैं एक फोल्डर बना रहा हूँ, सिलेक्ट फोल्डर कर लीजिए, ओके कीजिए। देन यहाँ पे कैप्चर से आप इमेज एंड ओपन कर सकते हैं। मैं एफ टेन प्रेस करूँगा तो वो रेंडर होके दिखाएगा, ओपन हो जाएगा। रेंडर होने में थोड़ा टाइम लगेगा। ओके, आई बिलीव ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड Subscribe करें मेरे चैनल को। नेक्स्ट tutorial में हम कुछ और नया सीखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching, bye bye.